Welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं Paneer Corn Sandwich. ये sandwich एक Healthy and Tasty sandwich है। इस वीडियो को आप एंड तक देखिए और आप भी बना सकते हैं ये Tasty एंड Healthy sandwich. तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम लेंगे हाफ कप चॉप्ड कैप्सिकम और वन कप स्वीट कॉर्न। आप इसमें कोई भी वेजिटेबल यूज़ कर सकते हो। अब एक पैन में हम दो कप पानी गर्म कर देंगे। ये पानी अच्छे से बॉईल हो जाए तब हम इसमें हमारी वेजिटेबल्स ऐड कर देंगे। आप देख सकते हैं पानी अच्छे से बॉईल हो गया है। तो पहले हम इसमें डालेंगे स्वीट कॉर्न, फिर डालेंगे कैप्सिकम और इसे एक बार हम स्टर कर देंगे ताकि ये पानी में मिक्स हो जाए। और फिर इसे हम बॉईल करेंगे फाइव मिनट्स के लिए। इसे हम कवर कर देंगे ताकि ये अच्छे से बॉईल हो जाए। अब फाइव मिनट्स के बाद हमारे वेजिटेबल्स अच्छे से बॉईल हो गए हैं। तो अब कर देंगे हम गैस की फ्लेम ऑफ और इसे कूल डाउन कर देंगे दो मिनट के लिए। स्वीट कॉर्न और कैप्सिकम अच्छे से बॉईल हो गए हैं तो उसके अंदर से हम पानी निकाल देंगे। तो हम इसे ऐसे स्ट्रेन कर रहे हैं ताकि इसका जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो नीचे निकल जाए। इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे और ये परफेक्टली कूल डाउन हो चुका है। ये sandwich एक Healthy sandwich है जिसे आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। अब इसमें डालेंगे one teaspoon chilli flakes, half teaspoon अमचूर पाउडर, इसे हम ड्राई मैंगो पाउडर भी कहते हैं, वन फोर टी स्पून वाइट या black pepper powder, one fourth cup paneer cubes, जिसे हमने पनीर को ऐसे स्मॉल शेप में कट कर दिया है वो इसमें हम ऐड कर देंगे। सॉल्ट भी ऐड कर देंगे अपने टेस्ट अकॉर्डिंग और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि हमारे सारे मसाले मिक्स हो जाए। अगर आप पनीर के क्यूब्स नहीं लेना चाहते हो तो आप पनीर को ग्रेट करके भी इसका stuffing रेडी कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे पनीर के क्यूब्स लिए हैं, आप पनीर को ग्रेट कर दीजिए और इस stuffing में ऐड कर दीजिए और ये पनीर stuffing बनकर तैयार है। इसी पनीर stuffing से हम दो sandwich बनाकर तैयार करेंगे। तो पहले इस stuffing को हम एक बाउल में निकाल देंगे और इसमें डालेंगे one tablespoon tomato ketchup. ये stuffing बच्चों के लिए है जिन्हें टमाटो केचप बहुत पसंद है, तो आप इस stuffing में टमाटो केचप ऐड कर दीजिए और हमारा केचप पनीर stuffing बनकर तैयार है। और जो दूसरा stuffing है उसमें हम डालेंगे टू टेबल स्पून कर्ड और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि कर्ड हमारे सारे stuffing में मिक्स हो जाए। अगर कर्ड ऐड करने की वजह से आपका stuffing वाटरी कंसिस्टेंसी का हो जाए तो इसे आप फ्रिज में रख दीजिए फाइव मिनट्स के लिए और उसके बाद में ये अपने आप ही परफेक्ट कंसिस्टेंसी में आ जाएगा।
अब लेंगे एक ब्रेड की स्लाइस, उसके ऊपर अप्लाई करेंगे हमारा केचप पनीर stuffing. थोड़ा थोड़ा करके हम इसके ऊपर अब चीज़ या पनीर ग्रेट कर दीजिए। मैं यहाँ पे चीज़ ग्रेट कर रही हूँ, आप चाहो तो पनीर भी ग्रेट कर सकते हो। अब इसके ऊपर एक और ब्रेड की स्लाइस हम रख देंगे और हल्के हाथ से इसे प्रेस कर देंगे। अब इस ब्रेड स्लाइस पे हम घी अप्लाई कर देंगे। अगर आपके पास बटर हो तो आप बटर भी अप्लाई कर सकते हो। घी अप्लाई करने के बाद इसे हम एक नॉन स्टिक पैन में रोस्ट कर देंगे और इस वक्त हम गैस की फ्लेम को रखेंगे मीडियम टू लो फ्लेम के बीच में। अब दूसरी साइड में भी हम घी अप्लाई कर देंगे और इसे भी हम रोस्ट कर देंगे। ये दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो चुका है तो इसे हम एक प्लेट पे रख के इसकी कटिंग करेंगे। एंड ट्रस्ट मी, ये sandwich बहुत ही इजी एंड टेस्टी sandwich है, इसे आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। हमारा केचप पनीर stuffing sandwich बनकर तैयार है। ये स्पेशली बच्चों को बहुत ही अच्छा लगेगा क्योंकि इसके अंदर हमने केचप ऐड किया है। इसे आप सर्व कीजिए ग्रीन चटनी और केचप के साथ। अब हम बनाते हैं दूसरा sandwich, वो है कर्ड पनीर stuffing sandwich. तो बस इसी तरीके से हम ब्रेड के ऊपर हमारा stuffing डाल देंगे, इसके ऊपर ग्रेट कर देंगे चीज़ और इसके ऊपर रख देंगे एक और ब्रेड की स्लाइस। इसे हल्का सा प्रेस कर देंगे और इसके ऊपर अप्लाई कर देंगे हम घी। घी को हम चारों तरफ से अप्लाई कर देंगे और जिस साइड में घी लगा है उस साइड को हम पहले रोस्ट कर देंगे। गैस की फ्लेम को रखेंगे हम लो टू मीडियम फ्लेम के बीच में और इसे हम अच्छे से रोस्ट कर देंगे। फिर इस साइड पे भी हम घी अप्लाई कर देंगे और दूसरे साइड में भी हम इसे रोस्ट कर देंगे। ये दूसरे साइड से भी रोस्ट हो चुका है और हमारा Paneer Corn Sandwich जिसे हमने दही से बनाया था यानी कर्ड से, वो बनकर तैयार हो गया है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी एंड सेफ कुकिंग।